कि अगर्मान एशुरेंस रशना के आधार पर वाक्य भेग इस वीडियों में हम पढ़ेंगे वाक्त का दूसरा भेग सैयुक्त वाक्त तो सैयुक्त वाक्त क्या होता है जिस वाक्य में एक से अधिक स्वतंत वाक्य हो उसे कहते हैं सैयुक्त वाक्त इन वाक्य में आये हुए उपवाक्त समान इस्तरके होते हैं एक वाक्य और दूसरा वाक्त बरावर है पहला वाक्य दूसरी वाक्य से कम नहीं है और दूसरा वाक्य पहले वाक्य से जादा नहीं है इसलिए इन्हें समाना धिकरत या समाना धिकरण वोत वाक्य भी कहते हैं जैसे दोनों वाक के समान स्थर के राम आजरा रहा और मीरा मज़्वा रही तो दोनों वाक के बराबर महत्व है एक वाक के दूसरे वाक्र से कम नहीं है अच्छा इन फारक की पेंचान क्या होगी ये वाग यानि दो सरवाग आपस में जुड़े हुए होंगे पार या वा अथवा परंतु केंतु अतह तथा इन संयोजकों से दो सरवाग संयोजकों से जुड़े हुए होंगे पर परंतु तथा किंतु लेकिन अतवा या आदी से जैसे राम उपर से प्रसंद था ये एक सरवाग से दूसरा उसका है रो रहा था ये दूसरा सरवाग है इन दो सरवाग को हम जोड़ेंगे एक संयोजक से अब हमें ये देखना है कि इन दो सरवाग को जोड़ेंगे में कौन सा संयोजक ठीक बैठ रहा है आपके कौन से थे दो राम उपर से प्रसंद था उसका है रो रहा था तो इसमें संयोजक सही बैठेगा राम उपर से प्रसंद था परन्तु उसका है दर रो रहा था ऐसे हम दोसरा उदर रहने महें आगे बढ़ता रहा एक सरवाग दूसरा सरवाग रमेश पिछड़ता रहा तो इन दो सरवाग को हमें संयोजक से जोड़ना है अब कौन सा संयोजक होगा राम आगे बढ़ता रहा किन्तु रमेश पिछड़ता रहा तो यह दो सरवाग संयोजकों से जोड़े हुए होंगे अब आते हैं संयोजक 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 वाग और तीसरा वेद विरोज वाचक संयोजक वाग चोथा बेद हैं परना बाची संयोजक वाग अब यह संयोजक संयोग्त वाग क्या होता है जो सरवाम इसमें आपस में जूड़े हुए होते हैं कि अब span और संयोजक वाग कर पहला वेज संयोजक संदुक्त वाग क्या होगृत बत्रवाश क्या होगी जिन सहियुक्त वाक्यों में आए उपवाक या तो दो कार्यों को जोड़ने का काम करें वो होते हैं हमारे सहियुक्त सहियुजक वाक जैसे सुभम ताज महल देखने गया और सेवं लाल किला तो दो कार्य जुड़ रहे हैं एक ने वो कार्य किया और दूसरे ने वो कार्य किया या दो परस्ति जुड़ेंगी दूसरा अभान है इसका तुम्हारे लिए आलू जीरागी सब्जी है तथा उसके लिए मतर पनीर नहीं दो आदमियों के लिए परस्ति जुड़ी हुई है एक के लिए ये सब्जी है और दूसरे के लिए वो सब्जी दूसरा है इसका बेश विवाजक सईयुक्तवाग अब विवाजक सईयुक्तवाग जैसा इसका नाम है ये अललालक करते हैं विभाजक सहयुक्त वाक उन्हें कहते हैं जिनमें दो इस्ततियां अत्वा दो कार्यों के बीच विकल्प हो दो पैस्तियां या दो कार्यों के बीच विकल्प हो अताच एक को स्विकार किया जाए और दूसरे को अस्विकार किया जाए कुन्हें कहते हैं विभाज़क सैयुक्ट वाठ यह जो विभाज़क सैयुक्ट वाठ के हैं इनकी पेंचान क्या है दो उपाठ क्या, जुड़े हुए होंगे या lubi दो उपाठ के बीच में चिन्न होगा या सब्द होगा या अठ्वा, या या न न आदि इन समोच वोदर का व्यावका प्रयोग होता जैसे न मैं आपको पहचानता हूँ ना आपके भाई को ना मैं आपको पहचानता हूँ ना आपके भाई को दूसरा उतर मेनद से कारे करो अथमा छोड़ तू ना दो मैंसे एक काम करना है और एक को छोड़ना है तीसरा वेदैस का विरोध वाचक सहयुप्वाक जब उपवाक्यों में विरोधा वास हो एक वाक्य दूसरी वाक्य का विरोध करे तो ऐसे सहयुप्वाक्य विरोध वाची सहयुप्वाक कहे जाते हैं जैसे मात्मा गांदी जी आमरण अंसर नहीं करते मात्मा गांदी आमरण अंसर नहीं करना चाहते थे लेकिन अगरेजों ने उनकी बात मान ली लेकिन अंग्रेजों ने उनकी बात नहीं मानी महत्मा गांदे जी आमरण अंसर नहीं करना चाहते थे लेकिन अंग्रेजों ने उनकी बात नहीं मानी तो विरोध है अंग्रेजों ने विरोध किया गांदे जी के बात का इसलिए रांदे जी को वो आमरण अंसर करना पड़ दूसरा दान है मैंने उसे बहुत समझाया पर वह नहीं माना यानि वह नहीं माना वो विरोध कर रहा है पहने वाले काम का यानि समझाने का तो यह हैं विरोध बाची संयोक वाथ और चौथा राष्ट वेरेस का पहिणाम वाची संयोक वाथ जब एक उपवाथ से कार्यका तता दूसरे से उसके पहिणाम का बोध हो एक उपवाथ से तो काम का पता हो और दूसरे उपवाथ से उसके पहिणाम का पता हो वहाँ होता है पहिणाम वाची विरोध पेडा माची सरयुक्त वागत इसके पहंचार है ये दो सरल वागत के जोड़े होए होंगे आपस में प्राय अतह सोग इसलिए इन अवयों से जैसे वह अस्वस्त था कारे का बोद हो रहा है इसलिए लेता ही दहा दूसरे से पेडाम का बोद हो रहा है इसलिए इसे दोनों वागत के जोड़ रहे हैं वह मैस देखना चाह रहा था अता घर चला गया मैस देखना चाह रहा था अता घर चला गया अब एक वागत से काम का बोद हो रहा है और दूसरे से पेडाम का बोद हो रहा है पांग क्या है मैं देखना चाला था पैणान क्या हुआ गर चला ले तो ये जो संयोगत वाग्य होते हैं आपस में संयोजकों से जुड़े हो होगते हैं दूशंद बाद के होंगे और संयु ज़िगों से जड़े हूए होंगे चार देज पिर दो थे इसके संयु 0OOOOOOOO wow और सumin बर रुरोज हो लोन । बचीप अधर там DGod ऐस वीडियो में हं आप सबी में हों आप सायक्त बा इकों पढ़ाएंगे आगे की वीडियों लुक्त, थैंक।